नमस्कार, VKB news के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरें। राज्यसभा चुनाव के लिए विधानसभा जाने की अनुमति मांग रहे मंत्री नवाब मलिक को उच्च न्यायालय ने तत्काल राहत देने से इनकार कर दिया है। तो महाराष्ट्र में 25 साल बाद राज्यसभा के चुनाव में पहली बार शिवसेना और बीजेपी आमने सामने हैं। वहीं सीपी संजय पांडे के आदेश पर आज से मुंबई में बिना हेलमेट पहने दोपहिया वाहन चलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई शुरू हो गई है। इसी बीच मुंबई में 16 साल के एक लड़के ने अपनी मां के लिए एक सुसाइड नोट छोड़कर ट्रेन के आगे कूदकर जान दे दी। तो उधर मुंबई के बांद्रा वर्ली से लिंक पर चील को बचाने के लिए कार से उतरे दो लोगों को एक टैक्सी ने टक्कर मार दी। प्रदेश की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के नेता नवाब मलिक को बॉम्बे हाई कोर्ट से भी झटका लगा है। राज्यसभा चुनाव के लिए विधानसभा जाने की अनुमति मांग रहे मलिक को उच्च न्यायालय ने तत्काल राहत देने से इनकार कर दिया है। साथ ही उचित कोर्ट में याचिका दायर करने की सलाह दी है। जस्टिस प्रकाश डी नायक की हाईकोर्ट बेंच ने मलिक को उचित बेंच के सामने याचिका दायर करने के लिए कहा, जो जमानत के आवेदन पर सुनवाई करती है। साथ ही कोर्ट ने मलिक को याचिका में संशोधन करने के लिए भी कहा है। कल गुरुवार को भी विशेष कोर्ट ने मलिक और राकांपा के एक और नेता अनिल देशमुख को एक दिन के लिए जेल से रिहाई देने से इनकार कर दिया था। महाराष्ट्र में 6 सीटों पर चुनाव जारी है। इस चुनाव में 7 उम्मीदवार मैदान में उतरे हैं। विशेष कोर्ट में दोनों नेताओं की याचिकाओं को ईडी ने जमकर विरोध किया था। Additional solicitor general Anil Singh ने representation of the people act की एक धारा का हवाला दिया था कि कैदियों को वोट देने का अधिकार नहीं होता। महाराष्ट्र में राज्यसभा की 6 सीटों के लिए मतदान की प्रक्रिया सुबह 9 बजे शुरू हुई और शाम 4 बजे तक चलेगी। परिणाम शाम को घोषित किए जाएंगे। राज्य से राज्यसभा की 6 सीटों के लिए कुल 7 उम्मीदवार हैं। भारतीय जनता पार्टी ने केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल, महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री अनिल बोंडे और पूर्व सांसद धनंजय महादिक को प्रत्याशी बनाया है। शिवसेना ने संजय राउत और संजय पवार को मौका दिया है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी से प्रफुल्ल पटेल चुनावी मैदान में है और कांग्रेस ने इमरान प्रतापगढ़ी को अपना उम्मीदवार बनाया है। महाराष्ट्र में 25 साल बाद राज्यसभा के चुनाव में पहली बार शिवसेना और बीजेपी आमने सामने है। इस चुनाव में असली लड़ाई शिवसेना और बीजेपी के उम्मीदवार के बीच में ही है। दोनों ही पक्षों की तरफ से अपनी अपनी जीत का दावा किया जा रहा है। 25 साल के बाद ये पहला राज्यसभा चुनाव है जिसमें कभी पुराने दोस्त रहे शिवसेना और बीजेपी एक दूसरे के खिलाफ ताल ठोक रहे हैं। हालांकि नतीजों से ये पता चलेगा कि जिन निर्दलीय उम्मीदवारों को अब तक लुभाने का प्रयास दोनों ही पार्टियां कर रही है, उन्होंने किसका साथ दिया। इस चुनाव में एक एक विधायक के वोट का अपना महत्व है। हालांकि एनसीपी को 2 वोटों का नुकसान हो रहा है क्योंकि उनके 2 नेता अनिल देशमुख और नवाब मलिक सलाखों के पीछे हैं। चुनाव में अगर बीजेपी के तीसरे उम्मीदवार की जीत होती है तो एमवीएम में टूट की संभावनाएं बढ़ सकती है।
दूसरी ओर अगर उद्धव के कैंडिडेट संजय पवार जीतते हैं तो राज्य में शिवसेना के नेतृत्व वाली सरकार ताकतवर होकर उभरेगी। महाराष्ट्र में राज्यसभा की 6 सीटों के लिए 7 उम्मीदवार मैदान में हैं, जिसमें से बीजेपी के 3 उम्मीदवार पीयूष गोयल, अनिल बोंडे और धनंजय महाडिक और शिवसेना के 2 उम्मीदवार संजय राउत और संजय पवार हैं, जबकि एनसीपी के प्रफुल्ल पटेल और कांग्रेस के इमरान प्रतापगढ़ी चुनावी मैदान में हैं। अब इस चुनाव में 42 वोटों की जगह जीत के लिए 41 वोट चाहिए, क्योंकि अनिल देशमुख और नवाब मलिक को वोट की इजाजत नहीं है। वहीं शिवसेना के एक विधायक रमेश लटके की हाल ही में मौत हुई है। सीपी संजय पांडे के आदेश पर आज से मुंबई में बिना हेलमेट पहने दोपहिया वाहन चलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई शुरू हो गई है। इसके अलावा तेज आवाज में वाहन चलाने वालों की भी खैर नहीं है। बता दें कि पिछले दिनों डीसीपी राज तिलक रोशन ने एक अधिसूचना जारी कर कहा था कि 9 जून से हेलमेट पहनकर ही लोग दोपहिया वाहन चलाएं। इनमें बाइक चालक और पीछे बैठने वाले सवार भी शामिल होंगे। ट्रैफिक पुलिस अगर इन्हें बिना हेलमेट पहने हुए पकड़ती है तो इनके खिलाफ मोटर व्हीकल एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी। इनके लाइसेंस को 3 महीने के लिए निलंबित कर दिया जाएगा, जबकि 500 रुपए तक जुर्माना भी वसूल किया जाएगा। यह आदेश आज से महानगर में लागू हो गया है। वाहन चालकों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए 50 जगहों पर विशेष ट्रैफिक चौकियां बनाई गई है, जहां पुलिसकर्मियों को न सिर्फ तेज रफ्तार मापने की मशीन दी गई है, बल्कि ड्रंक एंड ड्राइव पर भी नकेल कसने के लिए अत्याधुनिक उपकरण मुहैया कराए गए हैं। इसके अलावा चालान काटने के लिए मशीनें एवं वाहन चालकों द्वारा किए जाने वाली बदसलूकी से निपटने के लिए बॉडी वॉर्न कैमरे दिए गए हैं। बता दें कि हर बुधवार को Mumbai police no honking day का भी संचालन करती है। इस दरमियान तेज रफ्तार एवं शोर मचाने वाले वाहन चालकों के खिलाफ पुलिस कार्रवाई करती है। ऑनलाइन मोबाइल गेम ने कम उम्र के बच्चों को अपने चंगुल में इस तरीके से फंसा लिया है कि अब वो आत्मघाती कदम उठाने से भी पीछे नहीं हट रहे हैं। हाल ही में उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ से एक सनसनीखेज मामला सामने आया था, जहां पबजी खेलने से मना करने पर एक 16 साल के बेटे ने अपनी मां को गोली मारकर हत्या कर दी। वहीं अब मुंबई में एक लड़के को उसकी मां ने मोबाइल गेम खेलने से रोका तो उसने आत्महत्या कर ली। पुलिस ने बताया कि 16 साल के इस लड़के ने अपनी मां के लिए एक सुसाइड नोट छोड़कर ट्रेन के आगे कूदकर जान दे दी। डिंडोशी पुलिस के मुताबिक लड़के की मां ने बुधवार शाम को उसका फोन ले लिया क्योंकि उसे पढ़ने के लिए कहा गया था, लेकिन वो मोबाइल पर गेम खेल रहा था और मां की बात पर कोई ध्यान नहीं दिया गया। इसके बाद लड़के ने सुसाइड नोट लिखा और घर से बाहर निकल गया। मां घर पहुंची तो उस लेटर को पढ़ा जिसमें लिखा था कि वो जान देने जा रहा है और फिर कभी नहीं वापस आएगा। इसके बाद परिजनों ने तुरंत डिंडोशी पुलिस थाने में इसकी सूचना दी, जिस पर पुलिस ने उसकी तलाश शुरू की। इसी बीच पुलिस को सूचना मिली कि मलाड और कांदिवली स्टेशन के बीच किसी ने ट्रेन के आगे कूदकर अपनी जान दे दी है। मौके पर पहुंचने पर जांच में पता चला कि ये वो लड़का ही था जिसने सुसाइड नोट घर पर अपनी मां के लिए छोड़ा था।
मुंबई के बांद्रा वर्ली सी लिंक पर चील को बचाने के लिए कार से उतरे दो लोगों को एक टैक्सी ने टक्कर मार दी। हादसे में एक व्यक्ति की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि दूसरे ने अस्पताल में इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। ये पूरा वाकया सीसीटीवी में कैद हो गया है। घटना 30 मई की है, जिसका फुटेज आज जारी हुआ है। 43 साल के अमर मनीष जरीवाला अपनी कार से सी लिंक से गुजर रहे थे। कार उनका ड्राइवर चला रहा था। अचानक एक चील उनकी कार से टकरा कर नीचे गिर पड़ी। मनीष तुरंत कार रुकवा कर नीचे उतरे और चील को बचाने के लिए आगे बढ़े। उनका ड्राइवर भी उनके पीछे उतर गया। इसी समय पीछे से आ रही एक टैक्सी ने उन्हें सड़क पर देखकर भी नहीं रुकी। टैक्सी ड्राइवर दोनों लोगों को टक्कर मारकर चला गया। मनीष और उनका ड्राइवर टैक्सी की टक्कर से हवा में उछले और फिर सड़क पर आ गिरे। इस घटना में अमर मनीष जरीवाला की मौके पर ही मौत हो गई थी। हादसे में अमर का ड्राइवर श्याम सुंदर कामत भी जख्मी हुआ था, जिसकी इलाज के दौरान मौत हो गई। परिवार ने बताया कि अमर पशु पक्षियों को लेकर बेहद संवेदनशील थे। उनकी यही संवेदनशीलता उनकी मौत का कारण बन गई। अमर साउथ बॉम्बे में नेपियन सी रोड स्थित एक सोसाइटी में रहते थे। किसी काम के सिलसिले में जब वे मलाड जा रहे थे तभी उनके साथ ये हादसा हो गया। अमर का परिवार टैक्सी चालक के खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई नहीं करना चाहता है। इसके बावजूद टैक्सी चालक के खिलाफ वर्ली पुलिस ने मामला दर्ज किया है।
हरियाणा में कांग्रेस ने अपने विधायकों के हाथ में एक लोटा नमक देकर कसम दिलाई है कि वे राज्यसभा के लिए कांग्रेस प्रत्याशी अजय माकन को ही वोट करेंगे। तो भारत में कोरोना वायरस की चौथी लहर के सिग्नल मिल रहे हैं। वहीं बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव और उनकी पत्नी व बिहार की पूर्व सीएम राबड़ी देवी आज सुबह चुनाव से संबंधित धरना प्रदर्शन मामले में एमपी एमएलए कोर्ट में पेश हुए। इस बीच मध्य प्रदेश के रतलाम के अम्बा में लगभग 2 दर्जन लोगों ने हिंदू धर्म अपनाया है। तो उधर माना जा रहा है कि राष्ट्रपति चुनाव में कांग्रेस किसी विद्वान और सामाजिक क्षेत्र में काम करने वाले नेता का नाम प्रस्तावित कर सकती है। देश भर की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
बीते कई दिनों की गहमा गहमी के बीच अब विधायक राज्यसभा सांसद चुनेंगे। हरियाणा में मुकाबला दिलचस्प है। यहाँ के कांग्रेस विधायकों को छिपाकर छत्तीसगढ़ के रिसोर्ट में रखा गया था। गुरुवार को उन्हें छत्तीसगढ़ से दिल्ली लाया गया। इस दौरान विधायकों को हाथों में एक लोटा नमक दिया गया और उन्हें कसम दिलाई गई कि वे कांग्रेस प्रत्याशी अजय माकन को ही वोट करेंगे। लोटा नमक हरियाणा में एक परंपरा है और आमतौर पर इसका इस्तेमाल तब किया जाता है जब कोई समूह, कबीला या खाप चाहता है कि उसके लोग किसी मुद्दे पर एकजुट हो। इस प्रथा के तहत एक लोटे में पानी के साथ नमक मिलाया जाता है और लोगों को सर्वसम्मति से लिए गए निर्णय का समर्थन करने की शपथ लेने के लिए कहा जाता है। ऐसा माना जाता है कि शपथ लेने वालों का शरीर उनके परिवार के साथ सड़ जाएगा, क्योंकि शपथ तोड़ने पर नमक पानी में घुल जाता है। कांग्रेस विधायक गुरुवार की देर शाम चार्टर विमान से छत्तीसगढ़ के लिए रवाना हुए थे। पार्टी ने अपने विधायकों के ठहरने के लिए दिल्ली में छत्तीसगढ़ भवन और राजस्थान भवन और चंडीगढ़ में एक होटल बुक किया है। हालांकि विधायक गुरुवार की रात दिल्ली में राजस्थान सरकार के गेस्ट हाउस में रुके थे और शुक्रवार की सुबह बस से चंडीगढ़ पहुंचे। दिलचस्प बात यह है कि हरियाणा कांग्रेस विधायक दल के नेता भूपिंदर सिंह हुड्डा और आदमपुर विधायक कुलदीप बिश्नोई दिल्ली के विस्तारा की एक ही फ्लाइट से चंडीगढ़ पहुंचे। कांग्रेस ने हरियाणा राज्यसभा सीट के लिए वरिष्ठ नेता अजय माकन को नामित किया है।
भारत में कोरोना वायरस की चौथी लहर के सिग्नल मिल रहे हैं। कोविड-19 के मामलों में पिछले कुछ दिन से काफ़ी तेज उछाल देखने को मिला है। जनवरी 2022 में तीसरी लहर के बाद पहली बार एक दिन में 7000 से ज़्यादा दर्ज किए गए। एक ही दिन के अंतर पर नए संक्रमितों में करीब 40% की बढ़ोतरी हुई है। सिर्फ 10 दिन के भीतर ही रोज आने वाले मामलों का 7 दिन ही औसत दोगुना हो गया है। बुधवार को 7230 कोविड-19 केस मिले। टेस्ट पॉजिटिविटी रेट बढ़कर 2.3% तक पहुंच गया, जो कि फरवरी 2015 के बाद सबसे ज़्यादा है। यह आंकड़ा 1 मार्च के बाद सर्वाधिक है। कोरोना मामले में सबसे चिंताजनक स्थिति महाराष्ट्र और केरल की है। बुधवार को देश भर से आए कोविड मामलों का करीब 70% इन्हीं दो राज्यों से था। आंकड़ों में सिल्वर लाइनिंग यह है कि मृत्यु दर कम रही है। लगातार 2 हफ्ते से कोरोना संक्रमण बढ़ता देख केंद्र सरकार ने राज्यों को सतर्कता बढ़ाने के लिए कहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने खासतौर पर महाराष्ट्र, केरल, दिल्ली और कर्नाटक को 5 स्टेप वाली रणनीति अपनाने को कहा है। इन राज्यों से टेस्टिंग बढ़ाने, ट्रैकिंग करने, इलाज, टीकाकरण और कोरोना नियमों का पालन कराने पर ध्यान देने को कहा गया है। सभी राज्यों से ऐसी जगहों की पहचान करने को कहा गया है जहां ज़्यादा केस आ रहे हैं। गुरुवार को स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों को चिट्ठी लिखी। केंद्र ने सभी हेल्थ फैसिलिटीज़ में इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारी और सॉरी को भी मॉनिटर करने की नसीहत दी। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। पशुपालन घोटाला में लगातार पेशी के दौरान उनकी तबीयत भी खराब होती रही। अब लालू यादव और उनकी पत्नी व बिहार की पूर्व सीएम राबड़ी देवी आज सुबह चुनाव से संबंधित धरना प्रदर्शन मामले में MP MLA court में पेश हुए। लालू प्रसाद यादव ने यहां आकर अपना पक्ष रखा है। जिस मामले को लेकर यादव दंपत्ति पेश हुए वह मामला 2010 में जीआरपी पटना के सामने धरना देने से संबंधित है। वहीं एक मानहानि के एक अन्य मामले में इसी कोर्ट में सिर्फ पूर्व मुख्यमंत्री लालू यादव पेश हुए। यह मुकदमा भागलपुर के उदयकांत मिश्रा ने दायर किया था। मिश्रा ने एक टिप्पणी पर मानहानि का मुकदमा दायर किया था। अहम बात यह है कि लालू यादव के कोर्ट में आने की भनक तक किसी को नहीं लग पाई और जब तक मीडिया को इसकी जानकारी मिलती लालू यादव वहां से निकल चुके थे। इन मामलों के अलावा खबर है कि सीबीआई विशेष कोर्ट की ओर से लालू यादव के पासपोर्ट मामले की सुनवाई के लिए अब 14 तारीख को सुनवाई की जाएगी। ये सुनवाई 10 तारीख यानी आज होनी थी, लेकिन सुनवाई टल गई। बता दें कि लालू प्रसाद यादव को किडनी ट्रांसप्लांट के लिए सिंगापुर जाना है और इसके लिए उन्हें पासपोर्ट जल्द से जल्द चाहिए, लेकिन सुनवाई की तारीख आगे बढ़ जाना उन्हें थोड़ा परेशान कर सकती है। चिकित्सक भी मानते हैं कि बीमारी से निजात पाने के लिए जितनी जल्दी उनकी किडनी को ट्रांसप्लांट किया जाएगा अच्छा रहेगा।
मध्य प्रदेश के रतलाम के आंबा में लगभग 2 दर्जन लोगों ने हिंदू धर्म अपनाया है। दीक्षा लेने वाले लोगों का कहना है कि वो कभी मुस्लिम नहीं थे, वे घुमक्कड़ प्रजाति के लोग हैं जो मांग कर खाते थे। वहीं दीक्षा दिलाने में शामिल एक महाराज का कहना है कि ये सभी शिवपुराण सुनने के लिए आए थे। यहाँ कर उनका सनातन धर्म जागा और उन्होंने कहा कि वे उसी धर्म में वापसी करना चाहते हैं जिसमें उनके पूर्वज थे। समाज के सामने इन्होंने सनातन धर्म को स्वीकार किया है। सनातन धर्म अपनाने वाले लोगों का कहना है कि हम कभी मस्जिद नहीं गए, कभी नमाज नहीं पढ़ी, न ही मुस्लिम धर्म के अन्य संस्कारों को अपनाया। धर्म परिवर्तन करने वाली एक महिला का कहना है कि मेरा नाम पहले भी आशा था और अब भी यही है। हमारे बाप दादा हिंदू थे, हम केवल मुसलमान नाम से मांग कर खाते थे। हम सदियों से देवी देवता पूजते आए हैं। धर्म परिवर्तन करने वालों में महिलाएं और बच्चे भी शामिल हैं। वहीं महाराज का कहना है कि आंबा में हमने शिवपुराण का संकल्प लिया था, जिसे सुनने के लिए लोग आए थे। उस दौरान उनकी भावना जागी और सारे समाज के सामने उन्होंने सनातन धर्म को स्वीकार किया। जनेऊ संस्कार के बाद नामकरण हुआ। इन लोगों ने घर वापसी की और सनातन धर्म को अपनाया। ये लगभग 10 से 12 लोग हैं। राष्ट्रपति चुनाव का बिगुल निर्वाचन आयोग की ओर से फूंक दिया गया है और इसके साथ ही सरकार के साथ साथ विपक्ष भी सक्रिय हो गया है। खासतौर पर कांग्रेसी खेमा राष्ट्रपति चुनाव को शक्ति प्रदर्शन के तौर पर देख रहा है। चुनाव के ऐलान के तुरंत बाद कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने कम्युनिस्ट पार्टी के सीताराम येचुरी, एनसीपी के नेता शरद पवार और बंगाल के सीएम ममता बनर्जी से बात की। चूंकि सोनिया गांधी कोरोना संक्रमित है, इसलिए उन्होंने मल्लिकार्जुन खड़गे को जिम्मा दिया कि वे समान विचारधारा वाले दलों के साथ तालमेल स्थापित करें। खड़गे ने मुंबई में शरद पवार से मीटिंग भी कर ली है। अब वो डीएमके के स्टालिन और टीएमसी की नेता ममता बनर्जी से मुलाकात करेंगे। कांग्रेस नेताओं का कहना है कि इसके बाद एक मीटिंग बुलाई जाएगी जिसमें इस पर चर्चा होगी कि आखिर किसे राष्ट्रपति कैंडिडेट बनाया जा सकता है। कांग्रेस सूत्रों का कहना है कि पार्टी अपना कैंडिडेट न देकर किसी और दल को मौका देना चाहती है ताकि एकता का संदेश जाए और कांग्रेस की ये छवि सामने आए कि वो विपक्ष को साथ में लेकर चलना चाहती है। भविष्य में चुनावी गठबंधन के लिए भी इसे संभावनाएं बनेगी। दूसरी तरफ विपक्षी खेमे की पूरी नजर तेलंगाना राष्ट्र समिति, वाईएसआर कांग्रेस और बीजेडी पर है। इन दलों ने कई मौकों पर संसद में भाजपा का समर्थन किया है। ऐसे में इनका रुख विपक्षी एकता और उसकी ताकत कितनी रहेगी इस लिहाज से है। ऐसे में इस बात की प्रबल संभावना है कि कांग्रेस समेत अन्य कई दल यही चाहेंगे कि कोई गैर कांग्रेसी नेता ही उम्मीदवार बने। माना जा रहा है कि किसी विद्वान और सामाजिक क्षेत्र में काम करने वाले नेता का नाम कांग्रेस प्रस्तावित कर सकती है। आदिवासी अथवा अल्पसंख्यक चेहरे को कांग्रेस मौका दे सकती है।
थाईलैंड एशिया का पहला देश बन गया है जहां खुलेआम गांजा पीने और गांजे की खेती करने की आज़ादी मिल गई है। तो डोनाल्ड ट्रंप की बेटी ने अपने पिता को झूठा करार दिया है और कहा है कि 2020 राष्ट्रपति चुनाव के दौरान उन्होंने जिस चुनावी फर्जीवाड़े की जो बातें कही थी वो उस पर यकीन नहीं रखती है।
वहीं पैगंबर मोहम्मद को लेकर भारत में चल रहे विवाद पर भारत ने जैसे ही ईरान का झूठ पकड़ा, उसने अपनी आधिकारिक वेबसाइट से उसे बयान को ही डिलीट कर दिया है। तो उधर मशहूर पंजाबी सिंगर सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड में हरविंदर सिंह रिंदा का भी नाम सामने आया है। उसका ISI और पाकिस्तान के साथ कनेक्शन माना जाता है। इस बीच पाकिस्तान अब पूरी तरह गधों का मुल्क बनता जा रहा है। इनकी संख्या में काफी वृद्धि हुई है। दुनिया भर की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
थाईलैंड एशिया का पहला देश बन गया है जहां अब खुलेआम गांजा पीने और गांजे की खेती करने की आज़ादी मिल गई है। थाईलैंड की सरकार ने अब देश में गांजा पीना, गांजे की खेती करना कानूनी घोषित कर दिया है। नए सरकारी कानून के तहत अब थाईलैंड में लोग सब्जियों की तरह घर में भी गांजे की खेती कर सकते हैं। थाईलैंड ने 9 जून से मारिजुआना की खेती और उसके पास रखना कानूनी बना दिया है। थाईलैंड के सार्वजनिक स्वास्थ्य मंत्री ने आज गांजे की 10 लाख पौधों के वितरण करने की योजना बनाई है और कहा कि थाईलैंड को जल्द ही एक वीड वंडरलैंड में बदल दिया जाएगा। खाद्य एवं औषधि प्रशासन ने थाईलैंड में चिकित्सा और टेक्नोलॉजी के लिए गांजे का इस्तेमाल करने की मंजूरी दे दी है और इसे मादक पदार्थों की लिस्ट से बाहर हटा लिया है। मतलब मारिजुआना को अपराध से मुक्त करने वाला थाईलैंड एशिया का पहला देश बन गया है। हालांकि थाईलैंड में अभी भी तकनीकी तौर पर शौकिया गांजा पीने पर प्रतिबंध है और सरकार ने अभी भी गांजे के THC level पर प्रतिबंध लगा रखे हैं, जिसका मकसद गांजा पीने वालों को नशा करने से रोकने और इसका इस्तेमाल सिर्फ दर्द से राहत दिलाने के लिए है। लेकिन एक्सपर्ट्स का कहना है कि अब सरकार के लिए लोगों को खुलेआम गांजा पीने से रोकना संभव नहीं है, क्योंकि लोग अपने घरों में गांजा उगा सकते हैं और ऐसा करना गैरकानूनी नहीं होगा। हालांकि सरकार ने अपने नियम में कहा है कि गांजा उगाने के लिए सरकारी दफ्तर में रजिस्ट्रेशन करना होगा। डोनाल्ड ट्रंप की बेटी ने अमेरिकी कांग्रेस की एक जांच कमेटी के सामने अपने पिता को झूठा करार दिया है और कहा है कि उनके पिता ने 2020 राष्ट्रपति चुनाव के दौरान चुनावी फर्जीवाड़े की जो बातें की थी वो उस पर यकीन नहीं रखती है। इवांका ट्रंप का ये बयान उनके पिता डोनाल्ड ट्रंप के राजनीतिक करियर के लिए काफ़ी खतरनाक हो सकता है, क्योंकि राष्ट्रपति रहने के दौरान इवांका ट्रंप अपने पिता की सबसे करीबी सहायक थी। इवांका अमेरिकी कांग्रेस की एक जांच कमेटी के सामने बयान दे रही थी, जो 6 जनवरी 2011 को अमेरिकी संसद पर हुए हमले की जांच कर रही है। इवांका ट्रंप पहली बार इस कमेटी के सामने प्रस्तुत हुई थी और वीडियो लिंक के जरिए अपना बयान दर्ज करवाया था। हालांकि अभी तक पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप अपने रिपब्लिकन मतदाताओं को ये भरोसा दिलाने में कामयाब रहे हैं कि चुनाव में धांधली की गई थी और उन्हें धोखे से राष्ट्रपति पद से हटाया गया। एक गुप्त मतदान के अनुसार 58% रिपब्लिकन ने 2020 के चुनाव के परिणाम को धोखाधड़ी का परिणाम माना। बता दें कि 6 जनवरी 2021 को जब दंगा भड़का था, उससे पहले डोनाल्ड ट्रंप ने व्हाइट हाउस के बाहर हजारों समर्थकों के सामने एक भड़काऊ भाषण दिया था, जिसमें उन्होंने 2020 के चुनाव के अपने झूठे दावों को दोहराया और उनसे कैपिटल हिल तक मार्च करने और नर्क का दरवाज़ा तोड़ देने का आह्वान किया था।
पैगंबर मोहम्मद को लेकर भारत में चल रहे विवाद पर भारत ने ईरान के बड़े झूठ को न सिर्फ पकड़ लिया, बल्कि ईरान को अपने उस झूठ को अपने आधिकारिक वेबसाइट से डिलीट भी करना पड़ा है। दरअसल इस विवाद को लेकर 16 मुस्लिम देशों ने आपत्ति दर्ज कराई थी। इसमें एक देश ईरान भी था। हालांकि भारत सरकार की तरफ से साफ कहा गया है कि किसी टीवी डिबेट में किसी नेता द्वारा दिए गए इस तरह के बयान भारत सरकार के विचार को प्रतिनिधित्व नहीं करते हैं और बीजेपी ने पार्टी से बाहर निकालकर अपने प्रवक्ताओं के खिलाफ कार्रवाई भी की है। लेकिन ईरान ने इस मौके पर डबल गेम खेलने की कोशिश की। दरअसल ईरानी विदेश मंत्री और भारतीय national security adviser Ajit Doval के बीच हुई बातचीत के बाद ईरान की सरकारी वेबसाइट पर इस मुलाकात को लेकर जो आधिकारिक बयान जारी किया गया, उसमें कहा गया है कि ईरान के विदेश मंत्री को एनएसए अजीत डोभाल ने बताया था कि जो लोग पैगंबर के खिलाफ विवादास्पद टिप्पणी करते हैं उन्हें सबक सिखाया जाएगा, जबकि भारत की ओर से कहा गया कि अजीत डोभाल से मुलाकात और बातचीत में पैगंबर मोहम्मद को लेकर कोई बातचीत ही नहीं की गई। इसके बाद ईरान के सरकारी वेबसाइट से उन पंक्तियों को डिलीट कर दिया गया। यानी जैसे ही भारत ने ईरान के बड़े झूठ को पकड़ा, ईरान ने उस झूठ को ही डिलीट कर दिया। मशहूर पंजाबी सिंगर सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड में हरविंदर सिंह रिंदा का नाम भी सामने आया है। हरविंदर सिंह रिंदा का नाम लुधियाना कोर्ट ब्लास्ट मामले में भी सामने आ चुका है। उसका आईएसआई और पाकिस्तान के साथ कनेक्शन माना जाता है। रिंदा का बब्बर खालसा के साथ भी जुड़ाव माना जाता है। इस हत्याकांड मामले की जांच कर रही पंजाब पुलिस ने अब गैंगस्टर गोल्डी बरार के बाद आतंकी हरविंदर सिंह रिंदा संधू के खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस जारी करने का प्रस्ताव सीबीआई को भेजा है। बता दें कि रिंदा को बब्बर खालसा का इंडिया हेड बताया जाता है। वह साल 2020 में भारत से फरार हो गया था। भारत से फरार होने के बाद रिंदा ने पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई की पनाह ले ली थी। आज भी वो इस्लामाबाद में है और देश विरोधी गतिविधियों में लगातार शामिल है। रिंदा भारत के पंजाब, हरियाणा, हैदराबाद और महाराष्ट्र में लगातार हथियारों, खासकर विस्फोटकों की सप्लाई का काम करता है। खुफिया एजेंसियों के मुताबिक अब तक की गई पूछताछ और जांच रिंदा को लेकर चौंकाने वाला मामला सामने आया है। दरअसल रिंदा ने आईएसआई के ही इशारे पर पंजाब में अस्थिरता फैलाने के लिए साजिश रचने का पूरा जिम्मा बिश्नोई को दे रखा है। रिंदा के कहने पर ही जेल से बिश्नोई ने मूसेवाला मर्डर की साजिश रचकर हत्या को अंजाम दिया है। मूसेवाला मर्डर केस में पुलिस ने केशव और चेतन नाम के दो लोगों को हिरासत में लिया है। इनमें से एक पर हत्या में मौजूद होने और दूसरे पर शूटरों को हथियार लाकर देने का आरोप है। पाकिस्तान में गधों की आबादी बढ़ रही है। पिछले वित्तीय वर्ष में यहाँ गधों की संख्या बढ़कर 5.7 मिलियन हो गई है। पाकिस्तान में गधे सरकार के लिए आय का स्रोत भी है। पाकिस्तान बड़ी संख्या में गधों का निर्यात चीन को करता है। गधे की खाल का चीन में काफ़ी इस्तेमाल होता है।
गधे की खाल से निकली हुई जिलेटिन का इस्तेमाल कई तरह की महंगी दवाओं को बनाने में किया जाता है। मीडिया खबरों के मुताबिक एक गधे की खाल से पाकिस्तान को 18 से 20 हज़ार रुपये तक मिल जाते हैं। दरअसल पाकिस्तान के ग्रामीण इलाकों में रहने वालों के लिए पशुपालन सबसे अहम आर्थिक गतिविधि है। 80 लाख से अधिक ग्रामीण परिवार पशुपालन कर रहे हैं और अपनी आय का लगभग 35 से 40% इसी क्षेत्र से प्राप्त करते हैं। दस्तावेज से पता चलता है कि पाकिस्तान सरकार देश में आर्थिक विकास, खाद्य सुरक्षा और गरीबी से निपटने के लिए पशुपालन पर फोकस कर रही है। ये आंकड़े ऐसे वक्त पर सामने आए हैं जब पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था कई तरह की चुनौतियों से जूझ रही है। इमरान खान के बाद शहबाज सरकार पाकिस्तान की आवाम पर महंगाई का बोझ बढ़ा रही है। पिछले दिनों सरकार ने पेट्रोल की कीमतों में 30 रुपए की बढ़ोतरी करके जनता को बड़ा झटका दिया। इसके अलावा घी और तेल जैसी मूलभूत चीज़ों के दाम भी आसमान को छू रहे हैं। ऊर्जा संकट की वजह से लोगों को लंबी बिजली कटौती का सामना करना पड़ रहा है। इससे निपटने के लिए सरकार ने इस्लामाबाद में 10 बजे के बाद शादियों पर प्रतिबंध लगा दिया है और कार्यालयों में शनिवार को छुट्टी की घोषणा कर दी है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।